Hello guys, welcome to back my channel. आज मैं बताऊंगी आपको Karwachauth के 16 श्रृंगार में कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं और 16 श्रृंगार में हमें क्या-क्या करना चाहिए। गाइज, Karwachauth के 16 श्रृंगार में सबसे पहले आती हैं चूड़ियाँ। चूड़ियों के बिना हमारा श्रृंगार अधूरा होता है, इसलिए Karwachauth के 16 श्रृंगार में चूड़ियों का होना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद आता है सिंदूर। गाइज, हमें Karwachauth पे सूखा सिंदूर लगाना चाहिए। गजरा, गजरा आप इस तरह का भी खरीद सकते हो गाइज, या फिर प्लास्टिक के फ्लावर का, या फिर आप फ्रेश फ्लावर का भी खरीद सकते हो। फिर है हमारी मेहंदी की की मेहंदी भी हमें Karwachauth पे ज़रूर लगानी चाहिए, ये सुहाग की निशानी होती है। Karwachauth के दिन हमें पूरा 16 श्रृंगार करना चाहिए, बिंदी भी ज़रूर लगानी चाहिए, बिंदी। और ये है हमारा काजल, काजल भी हमें Karwachauth पे ज़रूर लगाना चाहिए। और ये है हमारी बिछिया, और ये है पायल। बिछिया और पायल के बिना तो हमारा Karwachauth का त्यौहार अधूरा रह जाता है गाइस। गाइस, Karwachauth के दिन हमें मंगलसूत्र भी ज़रूर पहनना चाहिए, जो हमें शादी में पहनाया जाता है वही मंगलसूत्र हमें Karwachauth के दिन पहनना चाहिए। ये भी हमारे 16 श्रृंगार का सबसे मेन पार्ट होता है। यह है लिपस्टिक, लिपस्टिक भी हमें ज़रूर लगानी चाहिए। और ये है नेल पेंट, और ये है हमारा गले का सेट। गले का सेट भी गले को खाली नहीं रखना चाहिए गाइस, Karwachauth के दिन गले को भरा रखना चाहिए। और इयररिंग्स भी हमें पहनने चाहिए और मांग टीका भी हमें ज़रूर लगाना चाहिए Karwachauth के दिन, और रिंग भी हमें ज़रूर पहननी चाहिए गाइस। ये हमारा पूरा 16 श्रृंगार का सामान है। Karwachauth के दिन हमें पूरा 16 श्रृंगार करना चाहिए। इस Karwachauth के दिन सभी लेडीज़ को अपना पूरा 16 श्रृंगार करना चाहिए। और मेरी वीडियो पसंद आई हो तो like एंड subscribe ज़रूर करें।